Rose tree दो चार और।
दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ तस्वीरें दिख रही होंगी। यह तस्वीरें ली गई हैं आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की पुस्तक गणित का जादू के पाठ चार से। तो जो यहाँ तस्वीरें हैं, उन्हें हम एक एक करके देखेंगे और हमसे पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देंगे। तो देखिए, यहाँ पर यह बच्चा जो है, यह सड़क पार कर रहा है और हमसे पूछा गया है कि पता करना है हमें डोरजी कितने कदमों में सड़क पार कर जाएगा। In how many steps will Dorji cross the road? तो ये जो लड़का है, इसका नाम है डोरजी और हमें पता करना है कि ये कितने कदमों में यह सड़क पार कर जाएगा। मैं अंदाजा लगाने की कोशिश करूँ तो मुझे लगता है आठ नौ कदमों में शायद यह सड़क पार हो जाएगी। चलिए हम देखने की कोशिश करते हैं, जरा पता लगाने की कोशिश करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो दो कदम वो आगे पहले से ले चुका है। उसके बाद अगर वो आगे बढ़ेगा तो दो कदम और, फिर दो कदम, फिर दो कदम और फिर दो कदम। जब वो यह कदम पूरे कर जाएगा तो वो सड़क पार कर जाएगा। तो अगर हम इन कदमों को गिन ले तो हमें पता लग जाएगा कि कितने कदमों में डोरजी जो है वो रोड को क्रॉस कर जाएगा, यानी पार कर जाएगा। तो सबसे पहले दो कदम तो वो ले ही, ले ही चुका था पहले से, तो ये होंगे एक, दो। उसके बाद के कदम हमने यहाँ बनाए हैं, उन्हें भी गिन लेते हैं। यह होगा तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। तो मैंने अंदाजा लगाया था कि आठ नौ कदमों में वो पहुंच जाएगा, लेकिन आठ नौ से थोड़ा ऊपर यानी कि दस कदमों में डोरजी जो है वो ये सड़क पार कर जाएगा। यानी कि हमारा उत्तर है दस कदमों में, यानी in ten steps Dorji will cross the road. अब अगली तस्वीर देखिए, यहाँ एक रस्सी पर एक कपड़ा सूख रहा है। तो हमसे सवाल पूछा गया है कि इस तार पर कितने कपड़े टांगे जा सकते हैं। How many shirts can be hung on this wire. तो हमें बताना है कि इस तार पर लगभग कितने कपड़े टांगे जा सकते हैं। मुझे लगता है अगर इसी प्रकार की शर्ट्स यहाँ पे टांगी गई इतने ही साइज की, तो यहाँ पर तकरीबन दो या तीन शर्ट ही और आ पाएंगी, उससे ज्यादा नहीं। यानी कि कुल मिलाकर यहाँ पर तीन या चार शर्ट आ पाएंगी। चलिए देखते हैं। एक शर्ट पहले से मौजूद है तो यह हुई एक। इसके बाद अगर हम एक और शर्ट टांग दे तो यह हो जाएगी दो, और अगर हम एक और टांगे तो क्या आपको लगता है इसके बाद दो और आ पाएंगी या एक और? मुझे तो लगता है केवल एक। तो हमने एक और शर्ट यहाँ टांगी तो यह हुई तीन। तो कुल मिला के यहाँ पर कितनी शर्ट टांगी जा सकती है इस तार पर? तीन कपड़े, यानी कि थ्री शर्ट्स। इस तरीके की शर्ट्स जो यहाँ टंगी हुई हैं। अब देखिए यहाँ इस मेज पर कुछ कप रखे गए हैं। जी हाँ, ये बिना हैंडल के कुछ कप हैं, ऐसे लग रहे हैं जैसे कटोरी हो। तो यह एक अलग तरीके के अलग शेप के कप हैं। तो हमसे पूछा गया है कि यहाँ इस मेज पर जो कप हैं मेज पर इस कतार में कितने कप रखे जा सकते हैं? How many cups can be placed in a line on this table तो केवल इसी लाइन में और कितने कप जो हैं और आ सकते हैं, यानी कुल मिला के कितने कप यहाँ पर रखे जा सकते हैं। तीन कप पहले से हैं तो ये एक, दो, तीन। आपको क्या लगता है और कितने कप हम यहाँ पर रख सकते हैं? जो कप पहले से हैं वो तो है तीन। मुझे लगता है कि तकरीबन चार पांच कप हम और रख सकते हैं, यानी कि कुल मिलाकर सात आठ कप। चलिए देखते हैं। तो यह एक और कप आया तो यह हुआ चार, फिर यह पांच, फिर यह छह, यह हुआ सात। क्या एक और कप यहाँ आ पाएगा? मेरा अंदाजा था कि यहाँ सात आठ कप आ सकते हैं। सात तो यहाँ आ चुके, पर क्या आठवां कप यहाँ आ पाएगा? चलिए देखते हैं, कोशिश करते हैं। अगर हम ये कप यहाँ रखेंगे तो ये तो आधा नीचे की ओर जा रहा है, तो ये गिर सकता है, तो इसे तो हम यहाँ से हटा देंगे। तो यहाँ पर मेज पर इस कतार में कितने कप आ सकते हैं? सात कप, यानी सेवन कप्स। तो यह भी हमने पता लगा लिया। अब यहाँ इस तस्वीर में अगर आप देखें, पेड़ के नीचे कुछ मटके रखे हुए हैं। हमसे पूछा गया है कि इस पेड़ की टहनी तक पहुंचने के लिए एक के ऊपर एक कितने घड़े रखने होंगे। तो अगर हमें यहाँ पर पेड़ की टहनी तक पहुंचना है तो एक के ऊपर एक कितने मटके जो हैं वो रखने होंगे। How many pots can be placed to reach the tree branch. चलिए देखते हैं। दो मटके ऑलरेडी यहाँ हैं, देखिए यह एक, यह दो। मुझे लगता है चार मटके और आ सकते हैं, यानी कुल मिलाकर छह मटके यहाँ पर इस्तेमाल होंगे टहनी तक पहुंचने के लिए। तो ये दो के बाद यह एक और मटका अगर हम रख दे तो यह होगा तीन, यह एक और चार, यह एक और पांच, यह एक और छह। तो मेरा अंदाजा एकदम सही निकला। पेड़ की टहनी तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल होंगे छह मटके, यानी छह घड़े, सिक्स पॉट्स। तो मेरा अंदाजा तो एकदम सही निकला। तो दोस्तों हमने क्या किया, हमने सोचा कि यहाँ पर कितनी चीजें और इस्तेमाल हो सकती है, कितनी चीजें एक जगह पर आ सकती है। How many.